मेरी टीम तो तैयार है और आपकी सेलेक्टियो टीम और प्रेयर स्पॉर्ट और अपना गेम डावलोड अपना नाउ IPS सीजन 13 के अलिमिनेटर में Sun Rises अधरबाद ने रॉल जाइंजिस बैंगलों के खिलाफ 6 विक्टों से जीत दर्श करी और इस चेज में जो 131 रन की चेज रही Sun Rises अधरबाद के उनके सामने 131 रनों का लक्ष था जीत के लिए और इस पूरे चेज में सबसे बड़े स्टार रहे New Zealand के Kane Williamson Kane Williamson ने एक बार फिर से दिखाया कि उनको Impact Player क्यों कहा जाता है किसी भी फॉर्माट में किसी भी टीम उनको रखती है Williamson अपनी वर्द जरूर प्रूफ करते है और फिर सुनने एक एह मुकाबले में जो जीता है इस मैच को वो जाता है सीधे Qualifier 2 में यानि की Final से एक कदम पास और Williamson ने वही करके दिखाया अपने टीम से के लिए गेन बाजी तो अच्छी की ही थी Sunrise हदरबाद में लेकिन जब आई बाज चेजिंग की तो कहीं न कहीं देखिए जो भी टीम चेज करती है वो दवाब में होती है और हमें कहीं न कहीं बदवाब में दिखे जो सलांगमी बल्लेबास थे रेविड बॉर्नर और गुस्वाबी है वो दोनों जल्दी ही चले गए थे पविलियन उसके बाद में देखा कि मोचस संभाला मिडल ओर्टर के स्टार बल्लेबास केन विलियमस ने जिन्होंने आई-पिल की अपनी चौदवी हाफ सेंचुरी लगाई दो चौके दो छक्के यानि की स्ट्राइक के उनका ज्यादा खास एरा एक सूतेरा का ही स्ट्राइक रेड रहा लेकिन जैसे मैंने बताया आपको की दबाव था आरसीबी के गेन बास खतरनाक साबित हुए है इस पूरे आई-पिल में और पूरी तरह से उन्होंने दबाव बनाने की कोशिश की थी सन्राइस हाइदरबाद पे तो धीमी शुरुवात थी केन विलियम सिंट की पारी की भी लेकिन उसके बाद उन्होंने होल्डर के साथ जो उनकी पार्टनर्शिप रही वो शांदार है होल्डर के साथ उन्होंने पूरा पूरी तरह से होल्ड करके रखी इनिंग्स और अपने टीम को जीत दर्श कराई और जीत ऐसी दर्ज कराई कि आर्सी भी तो बाहर हो गई अब दिल्ली कैप्टल से उनका सामना होगा दूसरे कॉलिपायर में और जो जीतेगा उस मैच में वो जाएगा फाइनल्स में मुंबाई इंडियन्स के साथ फाइनल्स खेलने आई पेल टोफी एक बार फिर से संर्राइस आइडरबाद की नदर होगी 2016 में वो जीत चुके है और अब विलिम्सन और होडलर के शानदार परफॉर्मेंस की बदावलत लग रहा है कि एक बार फिर से उनकी वो अपना दाव जरूर खेलेगी फिर से एक आई पेल टोफी के ल अबने में वो युछ टोफी के लिए अगार टोफी की बार खेलेगी फिर से लागी ने होगी वो इससे एक विलिम्स इंप लिए ऊप्रोफी के लिए रहा है